भारत 2023 में G20 की अध्यक्षता कर रहा है इससे भब्य बनाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ना चाहता इसी कड़ी में भारत कश्मीर के स्रिणगर में 22 से 24 माई तक G20 की बैठक का आयोजन करने जा रहा है भारत की इस आयोजन से चीन सरकार के अधिकारियों में खलबली मची हुई है चीन के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता वांग वेन विन ने कहा कि चीन विवाजित छेतर पर किसी भी प्रकार की G20 बैठक में आयोजित करने का दिर्टा से विरोध करता है हम ऐसी बैठकों में शामिल नहीं होंगे श्रिणगर में होने वाले G20 वरकिंग ग्रूप की बैठक के लिए चीन ने इस कारिक्रम में शामिल नहीं होने की पूस्टी कर दी है यहां तक कि भारत सरकार ने गोशना किये कि तुर्की साओधी अरब और मिस्ट ने अभी तक अपना के उलंगन है जम्मू और कश्मीर के अपने अवायत कपजे को बनाये रखने के लिए भारत का गयर जिम्मेदारानक कदम है केंद्रिय मंत्री जितेंद्र सिंग ने बूदवार को कहा कि श्रिणगर में G20 बैठक जम्मू कश्मीर के लिए अपनी वास्तविक छमता दिखान में अवांचित टिपड़ियां की थी भारत पहले भी जम्मू कश्मीर पर चीन और पाकिस्तान के बयानों को खारिज कर चुका है भारत और चीन के बीच तीन साल से पूर्वी लद्दाक में गतिरोध है जून 2020 में पूर्वी लद्दाक की गलवन घाटी में वीशन जड़ के बाद दुविपक्षिय संबंदों का काफी तनाव उत्पन हो गया था भारत ने कहा कि जब तक सीमा छेत्र में सांती नहीं होगी तब तक दुविपक्षिय संबंद समाने नहीं हो सकते श्री नगर में 22 से 24 मैं तक होने वाले G20 सिकर सम्मेलन के लिए सुरक्षा ग्रिड को मजबूत किया जा रहा है आतंकियों और परोस पाकिस्तान के नापाक मुनसुवों को बिफल करने के लिए जल और जमीन सहीत आसमान से भी नजर रखी जा रही है इसके लिए विशेश तोर पर मरीन कमांडो मार्कोस और रास्ट्रिय सुरक्षा गाड एनेस जी के एलिट कमांडो को सुरक्षा विवस्ता की जिम्मेदारी सौपी गई है जी ट्वेंटी का गठन 1999 में हुआ था इसको ग्रूप ऑफ 20 भी कहा जाता है यह यह यूरोपियन यूनियन और 19 देशों का एक अनापचारिक समू है जी ट्वेंटी सिकर सम्मेलन में इसके नेता हर साल को आता है